Hello everyone, welcome to India's most affordable learning platform OOkul। ठीक है, तो अपने इस कोर्स को आगे बढ़ाते हैं। Environment by Shankar IAS academy को हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं। chapter 21 में पहुंच चुके हैं। Mitigation Strategies की हम लोग बात कर रहे हैं, पार्ट सेकंड में आज इसकी बात करेंगे। ठीक है, पिछले पार्ट में स्पेसिफिकली जब हमने चैप्टर स्टार्ट किया था तो वहां पर हमने ये देखा था कि कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन क्या होता है, कार्बन कैप्चर और स्टोरेज किस तरीके से की जाती है, क्यों ज़रूरी है, इसके बारे में जाना था। और हमने ये जाना था कि जो ब्लू कार्बन है, ग्रीन कार्बन है, वो क्या होते हैं। ठीक है, उनके बारे में जाना था, उनकी इंपॉर्टेंस के बारे में जाना था, उनको क्या खतरा हो रहा है उसके बारे में जाना था, और किस तरीके से उनको हम लोग क्या कर सकते हैं, उनका डिग्रेडेशन और जो डिस्ट्रक्शन हो रहा है उसको प्रिवेंट कर सकते हैं, रिस्टोरेशन को प्रमोट कर सकते हैं, उसके क्या क्या इनिशिएटिव्स दिए जा रहे हैं उसके बारे में बात की थी। और हमने एक इंपॉर्टेंट टर्म की बात और की थी, that was about the carbon credit. यानी कि हमने बोला था कि अगर एक स्टैंडर्ड एमिशन से कम एमिशन अगर कर रहे हैं तो आपको क्या मिल जाएगा, कार्बन क्रेडिट मिल जाएगा। एक तरीके से ट्रेडेबल सर्टिफिकेट या फिर परमिट ये होता है। ठीक है, इसी से रिलेटेड कुछ और mitigation strategies की बात हम लोग जो है आज के लेक्चर में करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप सभी लोगों से मैं एक बार फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि जो लोग इस कोर्स को, इस वीडियो सीरीज को फॉलो कर रहे हैं, जिनको ये पसंद आ रही है, वो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, कलीग्स के साथ, ताकि हम चाहते हैं कि हमारा जो ये इनिशिएटिव है, जो हमारी मेहनत है, जो हमारा ये कोर्स है, ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा भी उठा सकें। ठीक है, थोड़ा सा स्वार्थी जो नेचर होता है, कभी-कभी हो जाता है बच्चों का स्वार्थी नेचर होता है कि कंटेंट उनको अगर मिल गया, उनको अच्छा लगता है तो वो फिर उसको शेयर नहीं करते। तो प्लीज़ ऐसा मत कीजिए, एक हेल्दी कंपटीशन की भावना रखिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक चीज़ों को पहुंचाइए और उसके बाद फिर आप एक सेम लेवल फील्ड में आने के बाद आपस में कम्पीट कीजिए, तब जाके वो एक हेल्दी कंपटीशन बनेगा। तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को शेयर कीजिए। ठीक है, और जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो यहाँ पर हमारे नए व्यूअर्स हैं, नए ऑडियंस हैं, मैं उन लोगों से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, हमारी तरफ से कोई भी वीडियोस जब पोस्ट हो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों से मिस ना हो, तो उसके लिए आपको क्या करना चाहिए, आपको उसके लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना चाहिए, सो that कि हमारी तरफ से जब भी कोई नया वीडियो पोस्ट हो तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों से बिल्कुल भी मिस ना हो। ठीक है, साथ ही साथ इस पूरे की पूरी जो वीडियो सीरीज है environment by Shankar IAS academy की, इसकी जो Full Course है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है। ठीक है, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहां पर बेसिकली क्या है कि सारे के सारे एक तो वीडियोस मिलेंगे, वो भी एड फ्री, बिना किसी एडवर्टाइजमेंट वगैरह के आपको मिलेंगे। साथ ही साथ आपको चैप्टर वाइज नोट्स मिल जाएंगे वहां पर पीडीएफ के, जिनको आप कभी भी जो है डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं अपनी सुविधा के अनुसार, इंटरनेट की जरूरत उसमें नहीं रहेगी। और साथ ही साथ चैप्टर वाइज क्विजेस भी वहां पर जो है वो अपडेट किए जाएंगे, सो that कि आप लोग जो है अपने हिसाब से, ठीक है, मतलब वहां पर अपने हिसाब से या पूरे के पूरे जो सब्जेक्ट की तैयारी है वो आप अपने हिसाब से हमारे प्लेटफॉर्म के साथ कर सकें। ठीक है, चलिए फिलहाल हम लोग जो है chapter 21 mitigation strategies को पार्ट 2 में कंटिन्यू करते हैं।
देखिए आज हमें जो टर्म सबसे पहले शुरुआत करनी है, जिसको समझना है, दैट इज Carbon Offsetting। अब ये Carbon Offsetting क्या होता है? Carbon offsets are credits for reductions in greenhouse gas emissions made at another location. ठीक है, ऑफसेट का मतलब ही यही होता है कि एक लोकेशन की बात हम नहीं कर रहे हैं, हम किसी दूसरे लोकेशन की बात कर रहे हैं। ठीक है, तो वही यहां पर लिखा गया है कि एक तरीके से है तो ये भी क्रेडिट्स ही, ठीक है, है उसी चीज के लिए कि जो ग्रीन हाउस गैसेज है, एमिशंस है, उनको रिड्यूस करने के लिए, लेकिन वो एमिशन कहां पर हो रहा है, किसी और लोकेशन पर हो रहा है, जैसे कि विंड फार्म्स में, which create renewable energy and reduce the need for fossil fuel powered energy. ठीक है, carbon offsets are quantified and sold in metric tons of carbon dioxide equivalent. ठीक है, ये बात भी समझ गए आप। Buying 1 ton of carbon offsets means there will be 1 less ton of carbon dioxide in the atmosphere than there would otherwise have been. यानी कि अगर आपके पास एक टन का कार्बन ऑफसेट है, आप उसको अगर बाय करते हैं तो इसका मतलब क्या है कि एटमॉस्फेयर में एक टन कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो क्या होगी, कम होगी। अगर ये कार्बन ऑफसेट आपके पास नहीं होता तो उतनी कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में होती, लेकिन आपने उसको बाय कर लिया तो उससे क्या होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड जो है एटमॉस्फेयर में कम हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद carbon offsetting is often the fastest way to achieve the deepest reductions within businesses and it also often delivers added benefits at the project site, जैसे कि एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज मिल जाएगी, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम्स वहां पर हो सकते हैं, ट्रेनिंग हो सकती है, एजुकेशन हो सकती है, तो ये भी इसके कुछ फायदे हैं। ठीक है, for a carbon offset to be credible it must meet essential quality criteria including proof that it is additional, the reduction in emissions would not have occurred without the carbon finance, that it will be retired from the carbon market so it cannot be double counted, and that it addresses issues such as permanence, it delivers the reduction it stated, and leakage. Leakage मतलब क्या है कि carbon reduc-, emission reduction in one area doesn't cause an increase in emission somewhere else. या ऐसा नहीं हो कि एक जगह पर कार्बन एमिशन का जो रिड्यूस करा जा रहा है वो दूसरी जगह में बढ़ रहा हो, तो उससे फिर फर्क जो है ओवरऑल एटमॉस्फेयर में नहीं पड़ेगा। ठीक है, अब देखिए इसको एक एग्जांपल के तौर पर समझते हैं। यहां पर एक एग्जांपल दिया गया है, जैसे मान लीजिए कोई बिजनेस है A one is unable to reduce 100 tons of its CO2 emissions in the short term. ठीक है, वो अपना जो 100 टन्स का CO2 एमिशन है उसको कम नहीं कर पा रहा है, शॉर्ट टर्म में वो उसको कम नहीं कर पा रहा है। ठीक, there is a project somewhere else in the world which could save 100 tons easily, But they need a cash injection. ठीक है, अब मान लीजिए बिजनेस A1 का जो प्रोजेक्ट ही ऐसा है कि उसमें CO2 के एमिशन को कम नहीं किया जा सकता। अगर वो 100 टन CO2 के एमिशन को कम नहीं कर सकता, अगर वो सिंपली उसको कर पाता तो वो क्या परचेस कर सकता था, उसको क्या मिल जाता, उसको मिल जाते सिंपल कार्बन क्रेडिट्स। क्योंकि कार्बन क्रेडिट्स यही तो होता है, है ना, कि अगर आप एमिशन को कम करेंगे तो आपको कार्बन क्रेडिट्स मिल जाएंगे। अगर ऐसा वो कर पाता तो वो कार्बन क्रेडिट्स परचेस कर सकता था, मतलब उसको कार्बन क्रेडिट मिल जाते, ठीक। लेकिन इसी के साथ यहां पर क्या हो रहा है कि A1 तो नहीं कर पा रहा है, दूसरे जगह क्या है, दुनिया में किसी और जगह somewhere else in the world कोई एक ऐसा प्रोजेक्ट चल रहा है जो 100 टन कार्बन को इजीली सेव कर सकता है, यानी कि उसका एमिशन जो है वो आराम से बचा सकता है, लेकिन उसके लिए उसको क्या चाहिए, उसको चाहिए कैश इंजेक्शन, उसको पैसा चाहिए, कैश चाहिए, ठीक। एग्जाम्पल के तौर पे a community in India could swap from carbon intensive kerosene as an energy source to solar panels, but they can't afford the solar panels, ठीक। जैसे मान लीजिए इंडिया में कोई कम्युनिटी है, कोई समुदाय है, वो क्या कर रहे हैं, मान लीजिए वो केरोसिन को यूज करते हैं as a major energy source को, वो केरोसिन को यूज करते हैं। अब केरोसिन को अगर वो यूज कर रहे हैं तो उससे क्या होगा, उससे तो एमिशन ज्यादा होंगे। अगर वो उसके बदले सोलर पैनल का यूज करने लग जाए as a source of energy तो क्या होगा, अब सोलर पैनल तो आपको पता है कि उससे तो कोई कार्बन एमिशन होगा नहीं, है ना। तो सोलर पैनल को अगर यूज करें तो वो जो एमिशन केरोसिन यूज करने की वजह से हो रहा था वो नहीं होगा। लेकिन प्रॉब्लम क्या है, अब वो कम्युनिटी ऐसी है कि वो सोलर पैनल्स को अफोर्ड नहीं कर सकती। समझ गए इस बात को? तो क्या होगा, through the purchase of carbon offsets you provide the financial assistance to subsidize the cost of getting solar panels onto housing and through that means you have enabled of saving 100 tons of CO2। तो आप बेसिकली क्या कर रहे हैं, जैसे ये बिजनेस A1 की बात यहां पर बताई गई थी, तो बिजनेस A1 खुद तो चीजें कम नहीं कर रहा है, लेकिन किसी और को हेल्प कर रहा है, ठीक है, जो कर सकता है लेकिन उसके पास पैसे नहीं है। तो बिजनेस A1 क्या करेगा, उसको पैसे दे देगा कि ठीक है आप जो है हम आपको पैसे देते हैं और ये चीज आप जो है अपने वहां टेक्नोलॉजी का चेंज करके आप इसका एमिशन को कम कर दीजिए। अब हम तो नहीं कर पा रहे हैं लेकिन हम आपको पैसे दे देते हैं, आप कर लीजिए। जैसे सिमिलरली बात वही है कि केरोसिन को चेंज करवा दिया जाएगा सोलर पैनल में और वो सोलर पैनल के लिए उनको कोई पैसा दे देगा, कोई फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड कर देगा, ठीक है। तो ये चीज है। तो यानी कि business A1 has therefore reduced global net CO2 emission by 100 tons. अब कहा यही जाएगा कि ये जो ग्लोबल CO2 emission है वो 100 टन से कम हुआ है, और किसकी वजह से हुआ है, A1 की वजह से। क्यों? क्योंकि पैसा तो A1 ने दिया। अब जो बाकी प्रोजेक्ट चल रहा था, जो यहां पर लिखा गया है कि जो ये 100, अ, टन इजीली सेव कर सकता था लेकिन उनको कैश इंजेक्शन चाहिए था, अगर उनके पास कैश नहीं आता, अगर उनको ये A1 जो है पैसा नहीं देता तो फिर क्या होता, फिर तो उनकी जो टेक्नोलॉजी चल रही थी वही चलती रहती है ना। वही सेम बात हो गई कि केरोसिन जो यूज कर रहे थे वो केरोसिन ही यूज करते रहते, उनके पास तो पैसा ही नहीं है सोलर पैनल लेने के लिए, वो क्या करते। तो इसीलिए यहाँ पर यह बोला जाएगा इस केस में कि ए वन की वजह से, क्योंकि ए वन ने जो पैसा दिया उसकी वजह से उस प्रोजेक्ट में कैश इंजेक्शन हुआ, उसने अपने टेक्नोलॉजी को चेंज किया, उसकी वजह से एमिशन कम हुआ, तो ए वन ने जो है ग्लोबल सी ओ टू एमिशन को 100 टन से क्या करा, कम करा। ठीक, The added benefit is that business A1 has helped facilitate a step change in local technology in the developing market. ठीक है, और बिजनेस A1 ने ये चीज भी करी कि लोकल टेक्नोलॉजी में एक चेंज लाने की, मतलब चेंज लाने की तरफ भी एक स्टेप इस पर फैसिलिटेट करा, उस पर हेल्प करी। ठीक, चलिए ये टर्म आप समझ गए, यानी कि कार्बन क्रेडिट क्या है। आप अगर खुद कर रहे हैं एमिशन को कम तो आप कार्बन क्रेडिट आपको मिलेगा, लेकिन अगर आप खुद नहीं कर पा रहे हैं, आप किसी और की हेल्प कर रहे हैं, तो that is basically carbon offsetting. ठीक, इसके बाद एक टर्म और है that is known as carbon tax. अब देखिए ये Carbon Tax क्या है। Carbon tax is the potential alternative to the cap and trade method currently used by the protocol. ठीक है, प्रोटोकॉल के द्वारा एक कैप एंड ट्रेड जो मेथड है वो यूज किया जा रहा है, उसका ये एक पोटेंशियल ऑल्टरनेटिव हो सकता है, यानी कि उसके विकल्प के तौर पर इसको यूज किया जा सकता है। This tax is based on the amount of carbon contained in a fuel such as coal etcetera. ये टैक्स इस पर निर्भर करेगा कि किसी भी फ्यूल में कितना कार्बन जो है वो प्रेजेंट है। ठीक, the aim of this tax is to cause less fossil fuel use and hopefully cause an incentive to use other sources of energy. इस टैक्स का मकसद क्या है कि फॉसिल फ्यूल्स का जो यूज है वो कम किया जा सके। ठीक है, और जिस कार्बन में, मतलब जिस फ्यूल में जितना ज्यादा कार्बन होगा उसके ऊपर उतना ज्यादा टैक्स लगेगा। ठीक है, और अगर हम बाकी सोर्सेज ऑफ एनर्जी को यूज करते हैं तो उसमें कुछ इंसेंटिव वगैरह देने की बात भी कही है इसमें। If the carbon tax was implemented, it would be gradual and start at a low amount and increase over time to allow better industry and technology to be developed. अगर हम इसको यूज करते हैं, Carbon Tax को अगर इंप्लीमेंट किया जाता है, तो शुरुआत में तो ये ग्रेजुअल रहेगा, इंप्लीमेंटेशन जो है वो ग्रेजुअल रहेगा, और धीमे-धीमे समय के साथ बढ़ते हुए फिर क्या होगा कि कुछ बेटर इंडस्ट्रीज और बेटर टेक्नोलॉजी जो है वो डेवलप हो जाएंगी। Five primary reasons why a carbon tax could prove more beneficial than cap and trade system. क्यों हो सकता है, देखिए प्रेडिक्टेबिलिटी है इसमें। प्रेडिक्टेबिलिटी मतलब the tax could help predict energy prices which might also help investment in energy efficiency and alternative fuels. ये टैक्स क्या कर सकता है कि आपके जो एनर्जी प्राइसेस हैं उसको प्रेडिक्ट करने में आपकी हेल्प कर सकता है, जिससे आप क्या करेंगे, अगर आपको प्राइसेस पता लग गए तो फिर आप एनर्जी एफिशिएंसी में और अल्टरनेटिव फ्यूल्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इसके बाद अगला है implementation. A carbon tax could be put into use much quicker compared to the legalities that go along with the cap and trade method. ठीक है, इसको बहुत जल्दी जो है वो इंप्लीमेंट किया जा सकता है। अगला है understandable. A carbon tax is simpler to understand and may Therefore be embraced by more everyday people. ठीक है, यानी कि इसको समझना जो है वो आसान है और लोग जो है इसको जल्दी से क्या कर सकते हैं, एक्सेप्ट भी कर सकते हैं। इसमें मैनिपुलेशन का लैक है, यानी कि इसको ज्यादा मैनिपुलेट नहीं किया जा सकता। Special interest group have less of a chance to manipulate a carbon tax because of its simplicity. Rebates, like other forms of taxes, the carbon tax could be open for rebates to the public. ये पब्लिक के लिए रिबेट्स के लिए भी ओपन रह सकता है। ठीक है, और इंडिया की अगर हम बात करें Carbon Tax को लेकर तो क्या है, India will bring a WTO challenge against any carbon taxes that rich countries impose on Indian imports. ठीक है, इंडिया के इंपोर्ट्स पे कुछ कुछ देशों में होता है इस तरीके का कि वो अपने देश में जो भी बाहर से सामान आता है उस पर वो Carbon Tax लगाते हैं। ठीक है, तो इसमें ये बात कही गई है कि इंडिया जो है इस बात को लेकर डब्ल्यूटीओ जो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है वहां पर जाएगा। If they impose such a tax, we will take them to the WTO dispute settlement forum. We will deal with this through hard negotiations. Such barriers are not going to be WTO compatible and we will fight it. जो Ministry of Environment and Forest के जो मिनिस्टर थे उन्होंने ये बात कही थी कि अगर जो और देश हैं वो अगर हमारे सामान के ऊपर इस तरीके से अगर टैक्स लगाते हैं तो हम इस बात को लेकर जो डब्ल्यूटीओ का डिस्प्यूट सेटलमेंट फोरम है वहां पर जाएंगे, हम हार्ड नेगोशिएशंस करेंगे इससे डील करने के लिए, और इस तरीके के जो बैरियर्स लगाए जा रहे हैं वो डब्ल्यूटीओ कंपेटेबल नहीं है और हम इससे फाइट करेंगे, इससे लड़ाई करेंगे। ठीक है, बोथ यूनाइटेड नेशंस और जो यूरोपियन यूनियन है have discussed the possibility of imposing tariffs or other norms of border carbon adjustment on goods imported from countries with tax regulations on greenhouse gas emissions. तो इस तरीके के जो टैक्सेस वगैरह हैं उसको लेकर यूनाइटेड नेशन और यूरोपियन यूनियन ने डिस्कशन किया हुआ है किस तरीके का जो पॉसिबिलिटी है कि इस तरीके के हम टैरिफ्स वगैरह जो है वो लगा सकते हैं। ठीक, इसके बाद एक टर्म इसमें दिया गया है दैट इज Geo-Engineering. अभी Geo-Engineering क्या है देखिए, Geo-Engineering का जो प्राइमरी एम है वो क्या है, at modifying and cooling the earth's environment, defeating the environmental damage and ensuing climatic changes to make the planet more inhabitable. इसका जो मेन फंक्शन है, जो प्राइमरी एम है वो ये है कि हमें अर्थ के environment को क्या करना है, थोड़ा सा मॉडिफाई करना है, मॉडिफाई करना है और उसको ठंडा करने की तरफ को देखना है कि किस तरीके से हम अर्थ के एटमॉस्फेयर को, environment को ठंडा कर सकते हैं। ठीक है, एनवायरमेंटल डैमेज जो हो रहा है उसको हराना है, उसको डिफीट करना है और क्लाइमेट चेंज को इंस्यू करना है। इंस्यू करने का मतलब है कि क्लाइमेट चेंज होने की वजह से जो चीजें नुकसान जिन चीजों का हुआ है उसको हम वापस से क्या करें, उसको हम मिटिगेट कर सकें, उससे लड़ सकें, उससे उसको हम सुधार सकें। ठीक है, ताकि हम प्लेनेट को मोर इनहेबिटेबल बना सकें। इनहेबिटेबल का मतलब है कि रहने योग्य जगह हम ऐसा बना सकें। ठीक है, Geo-Engineering जो है at this point is still only a theoretical concept. ये अभी तक ऐसा यूज नहीं हुआ है, ये अभी भी एक थ्योरेटिकल कंसेप्ट है। इसमें क्या क्या चीजें हैं देखिए, जैसे hoisting parasols. Parasols is basically a kind of umbrella आप कह सकते हैं। ठीक है, अब आपको पता है कि जैसे आपने देखा होगा लोग जनरली क्या होता है गर्मियों में कभी-कभी बाहर निकलते हैं तो छाता लगा के जाते हैं, उससे क्या होता है कि आपके सर पर धूप नहीं लगती है। तो सिमिलर वही चीज़ है, ठीक है। अगर आपके सर पर धूप नहीं लगेगी तो टेम्परेचर थोड़ा सा आपका एज कंपेयर्ड कम हो जाएगा। तो वही चीज़ है कि उस तरीके की छाता लगाने की बात यहाँ पर की जा रही है। स्पेस में कुछ मिरर्स लगाने की बात है, अब ये क्या होती है अभी देखते हैं आगे, ठीक है। हमारा जो स्ट्रेटोस्फेयर है उसको हम वाइट करने की बात कर रहे हैं सल्फेट एरोसॉल से, ठीक है। जो बिल्डिंग की रूफ्स है उनको हम वाइट वॉश करने की बात कर रहे हैं ताकि उससे क्या हो कि जो सनलाइट उसके ऊपर पड़ती है वो रिफ्लेक्ट हो जाए, क्योंकि हमें पता है व्हाइट कलर जो होता है वो सब कुछ रिफ्लेक्ट करता है। Black is the best absorber, white is the best reflector, है ना। या फिर हम क्या करें कि जो आयरन फिलिंग्स है उसको हम फ्लिंच करें। फ्लिंच करने का मतलब है कि हम उसको ओशियंस में डालें ताकि जो कार्बन गल्पिंग एल्गी है वो उसको प्रमोशन मिल सके, यानी कि वो ज्यादा से ज्यादा उसमें हो सके, ठीक है। ये सारे के सारे मोड्स यहां पर बात की जा रही है। These all are the modes related to your geo engineering, ठीक है। अब ये Geo-Engineering काम कैसे करेगा, इसके जो 5 बिग प्लान्स हैं वो यहां पर दिए गए हैं ग्लोबल वार्मिंग को रोकने के लिए, ठीक है। सबसे पहला प्लान क्या है, कॉपी अ वॉल्केनो। इसका मतलब देखिए, आपको अगर थोड़ा बहुत आइडिया है या आपने अगर पहले चीजें पढ़ी हैं, समझी हैं, तो आपको ये चीज पता होगी कि वॉल्केनो जब इरप्शन होता है तो उससे काफी ज्यादा एरोसोल निकलता है, ठीक है। और वो एरोसोल जब आपका एटमॉस्फेयर में फैलता है तो उससे कुछ समय के लिए क्या होता है, कुछ दिनों के लिए या महीनों के लिए, डिपेंडिंग अपॉन की इंटेंसिटी कितनी थी वॉल्केनिक इरप्शन की, उसका टेम्परेचर जो है एटमॉस्फेयर का थोड़ा सा कम हो जाता है, ठीक है। तो वही यह बात यहां पर बोली गई है कि वॉल्केनो हर जगह पर आए वो जरूरी नहीं है, हमें उसकी एक कॉपी बनानी है, ठीक है। कैसे, देखिए, volcanic eruptions can bellow many million tons of sulphur dioxide gas into the atmosphere. जब आपका वॉल्केनिक इरप्शन होगा तो million tons of sulphur dioxide जो है वो एटमॉस्फेयर में जा सकती है। उससे क्या होगा, एक बादल सा बनेगा, creating a cloud that blocks some of the sun's radiation, और वो सन की कुछ रेडिएशन को क्या करेगा, ब्लॉक कर देगा, ठीक। अब हम क्या चाह रहे हैं, हम चाह रहे हैं कि एटमॉस्फेयर में हम भी इस तरीके से सल्फर को क्या करें, इंजेक्ट करें, ठीक। तो उससे क्या होगा, कुछ साइंटिस्ट ये बिलीव करते हैं कि इस तरीके के ही सोलर रेडिएशन को ब्लॉक किया जा सकता है और प्लेनेट को कूल किया जा सकता है, ठीक है। इसके जो ड्रॉपलेट्स वगैरह होंगे, they are particularly good at scattering the sun's light back out into the space, and because sulphur doesn't heat the stratosphere as much as other aerosols, it wouldn't work against the cooling effect. Hydrogen sulphide जो है वो और भी ज्यादा बेटर कैंडिडेट है for atmospheric seeding than sulphur dioxide, यानी कि सल्फर डाइऑक्साइड से भी ज्यादा बेटर क्या रहेगा कि हम हाइड्रोजन सल्फाइड जो है वो एटमॉस्फेयर में डालें, इस तरीके का क्लाउड वगैरह सा उससे बनेगा और जो सन की रेडिएशन आ रही है वो सारी की सारी अर्थ तक नहीं पहुंचेगी, कुछ जो है वो वापस रिफ्लेक्ट बैक हो जाएगी। तो इससे हो सकता है कि जो अर्थ का टेम्परेचर है वो कम हो जाए। मतलब ये सारी की सारी चीजें जो है they are just at the technology stage पे, या आप कह सकते हैं कि रिसर्च स्टेज पर है, अभी इनका इंप्लीमेंटेशन एज सच नहीं हो रहा है, ठीक। इसके बाद अगला है shoot mirrors into the space. इसका मतलब क्या है, in order to deflect enough sunlight to bring the earth's climate back to the pre industrial level, geo engineers plan to launch a mirror the size of the Greenland. यानी कि जो ग्रीनलैंड एक देश है उसके साइज के बराबर का एक मिरर बनाने की बात की जा रही है, और जिसको हम क्या करेंगे, प्लैनेट और सन के बीच में स्ट्रेटेजिकली एज ए पोजीशन करेंगे कि अगर उसके ऊपर सनलाइट पड़ती है तो वो वापस रिफ्लेक्ट हो जाए, क्योंकि मिरर में क्या होता है, मिरर में यही होता है जो लाइट उस पर पड़ती है वो रिफ्लेक्ट हो जाती है। तो सिमिलरली इस तरीके के मिरर लगाने की बात यहाँ पर की जा रही है, लेकिन अभी वही बात है कि सारा का सारा रिसर्च फेज पे काम चल रहा है। इसके बाद अगला है seed the sea with iron. Scientist suggest iron will be the key to turning things around. Phytoplankton which dwells near the surface prefer iron. जो फाइटोप्लैंक्टन है वो आयरन को प्रेफर करता है, यानी कि अगर आप समुद्र में आयरन डालेंगे तो उससे जो फाइटोप्लैंक्टन की ग्रोथ है वो क्या होगी, बढ़ जाएगी। ठीक, they are also adapted pulling carbon out of the atmosphere during photosynthesis. अब फाइटोप्लैंक्टन अगर होगी तो उसको, वो तो प्लांट है, उसको फोटोसिंथेसिस के लिए कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए, तो वो क्या करेगी, जितना एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड है उसको वो अपनी तरफ खींच लेगी। ठीक है, और जब वो लगभग 60 दिनों के बाद डाई करेगी, the carbon the organisms have consumed falls to the bottom of the ocean. और जैसे ही वो सारा का सारा जो फाइटोप्लैंक्टन है वो नीचे बैठेगा, जो सरफेस पे बैठेगा, तो वो सारा का सारा कार्बन भी अपने साथ नीचे खींच के ले जा लेगा। ठीक, फिर by pumping iron into the sea and stimulating phytoplankton to grow like crazy, scientist believe global warming could be reverse. तो साइंटिस्ट को ऐसा लगता है कि अगर हम ऐसा करें, ठीक है, आयरन को अगर हम सी में डालें, समुद्र में अगर हम लोहा डालें, ठीक है, आयरन फिलिंग्स डालें, जिससे फाइटोप्लैंक्टन की ग्रोथ बढ़ेगी, वो कार्बन एब्जॉर्ब करेंगे और जैसे ही वो मरेंगे, जब वो डाई करेंगे तो अपने साथ कार्बन भी नीचे सी बेड तक पहुंचा देंगे, और उससे ये हो सकता है कि ग्लोबल वार्मिंग की जो प्रॉब्लम है उसको रिवर्स किया जा सके। कुछ साइंटिस्ट ऐसा भी बिलीव करते हैं। ठीक है, इसके बाद whiten the clouds with wind powered ships, ये क्या है? Scientist hope like the volcanic eruption the top of the clouds also reflect solar radiation. तो साइंटिस्ट ये होप करते हैं या उनका ऐसा मानना है कि वॉल्केनिक इरप्शन की तरह ही जो क्लाउड्स का टॉप है, ठीक है, वो भी सोलर रेडिएशन को क्या करता है, रिफ्लेक्ट करता है। अगर हम लॉट ऑफ सी वाटर को स्प्रे कर दें into the sky by wind powered remotely activated ships to whiten the clouds, ताकि जो हमारे क्लाउड्स हैं वो व्हाइट हो जाए, और उससे क्या होगा कि वो फिर सोलर रेडिएशन को रिफ्लेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, आर्टिफिशियल ट्रीज बनाने की या फेक ट्रीज बनाने की बात की जा रही है। Artificial tree a scaled down version of an earlier prototype capable of capturing a ton of carbon in the atmosphere per day. ठीक है, panel covering the surface of the tree which would need to be about 50 square meter will be made of an absorbent resin that reacts with carbon dioxide in the air to form a solid. और इसको एक हम फर्नेस फिल्टर से कंपेयर कर सकते हैं जो कैपेबल होता है pulling particles out of the air. The panel और the boxes can be removed और exposed to 13 degree Fahrenheit steam which effectively cleans the filter. The chemical reaction With the steam causes the solid to release the carbon it has captured which can then seize as liquid CO2। ठीक है, by pulling carbon dioxide from the atmosphere is only half the battle, afterwards it must be sequestrated और परमानेंटली ट्रैप। मतलब ये तो बेसिकली क्या कर रहा है, कार्बन को कैप्चर कर रहा है, पूरा सिक्वेस्ट्रेशन नहीं है, कार्बन को कैप्चर कर रहा है, फिर उसको हमें सिक्वेस्ट्रेशन जो है वो करना पड़ेगा। ठीक, how sequestrated carbon can be commercially used. अब देखिए एक मुद्दा ये भी तो है, इसको किसी ने सोचा अभी तक? हम बात कर रहे हैं कि हम कार्बन को क्या करेंगे, कैप्चर करेंगे और स्टोर करेंगे, पर इतनी सारी कार्बन को स्टोर करके हम करेंगे क्या? और जिंदगी भर ऐसा तो है नहीं कि हम कार्बन को स्टोर ही करते रहेंगे, क्योंकि अगर उसका कुछ यूज है तो ठीक है, हमने कार्बन स्टोर करी, उसको कहीं और जगह पे यूज करा, कहीं इफेक्टिव जगह पर उसको लगाया, है ना। तो इसका क्या है, देखिए हॉर्टिकल्चरिस्ट जो होते हैं उनको कार्बन डाइऑक्साइड चाहिए होती, चाहिए होती है ग्रीन हाउस गैसेस में। ग्रीन हाउस गैसेस मैंने आपको बताए थे, green houses, sorry green houses में मैंने आपको बताया था कि जो ग्रीन हाउस होता है, जहां से ये ग्रीन हाउस गैसेस का कंसेप्ट निकल के आया है, ठीक है, या ग्रीन हाउस इफेक्ट का जो कंसेप्ट निकल के आया है, वहां पर इनको CO2 की जरूरत होती है for plants to use during the photosynthesis. पहली बात तो यहां पर यूज की जा सकती है। दूसरा जो है हमारा ड्राई आइस की प्रोडक्शन में यूज किया जा सकता है, क्योंकि ड्राई आइस क्या है, that is solid carbon dioxide, that is dry ice, वहां पर भी यूज हो सकता है। इसके बाद कुछ नए प्रकार का प्लास्टिक बनाने के लिए या फिर कंक्रीट बनाने के लिए भी हम इसका यूज कर सकते हैं जो CO2 का यूज करता हो। मतलब ये सारी की सारी बातें तो फिर रिसर्च की है कि हम अगर हमारे पास एक्सेस CO2 है तो हम उसका क्या-क्या यूज कर सकते हैं, और वो भी ऐसा पॉजिटिव यूज, ठीक है ना। इसके बाद अगर हम इसके ड्रॉबैक्स की बात करें तो scientist have no idea whether they could shut down some of these geo engineering projects once they start. Scientist को अभी तक ये बात का आइडिया नहीं है कि अगर हमने मान लीजिए ये Geo-Engineering प्रोजेक्ट स्टार्ट तो कर दिए, ठीक, मान लीजिए अच्छे चले तो भी हमें कुछ समय के बाद तो बंद करने ही पड़ेंगे, आज से 10 साल 20 साल 50 साल के बाद, या मान लीजिए कहीं पर कोई प्रॉब्लम आ गई, कोई फेलियर हो गया, तो ये एक बार ये प्रोजेक्ट अगर स्टार्ट हो गए तो हम इनको बंद कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, ये आइडिया लगा पाना थोड़ा सा मुश्किल है, ठीक। Geo engineering treats the symptoms of global warming and could very well undermine efforts to address the root cause, ठीक है, यानी कि Geo-Engineering जो है वो ग्लोबल वार्मिंग के सिम्टम्स को तो ट्रीट कर सकता है, जैसे मान लीजिए कि सनलाइट आ रही है तो उसको वो ट्रैप कर दे, क्योंकि हम बात क्या कर रहे हैं, हम तो यही बात कर रहे हैं ना कि सनलाइट आ रही है तो सनलाइट को हम कम कर दें, चाहे हम उसमें एरोसोल्स डाल दें या वो हाइड्रोजन सल्फाइड डाल दें, हम तो ये बात कर रहे हैं। लेकिन हम रूट कॉज जो है, जो रूट कॉज है यानी कि जो हमारा एमिशंस हो रहा है उसको कम करने की बात तो हम कर ही नहीं रहे इसमें, है ना। इसके बाद people may feel as they as though they didn't they don't need to reduce their personal carbon emissions and companies may continue to conduct businesses as usual, expecting researchers to clean up the mess. अब वही बात है, देखिए ये लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, हमारे लिए, सबके लिए समझने की ये बात है। यहाँ पर ये जो लाइन में लिखा हुआ है कि लोगों को ये लग रहा है कि वो अपना पर्सनल कार्बन एमिशन जो है उसको कम करें उनको ज़रूरत नहीं है कि हम तो जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं, ठीक है। बिजनेसेस को ये लग रहा है, कंपनीज को ये लग रहा है कि हम जितना एमिशन कर रहे हैं कर रहे हैं, ठीक है। एक बार अगर ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम होंगी तो फिर ये रिसर्चर्स का काम है या साइंटिस्ट का काम है उसको जो कचरा फैला है उसको क्या करना, साफ करना। लेकिन ऐसा नहीं है। आप समझिए इसको कि सारा का सारा जो एमिशंस हो रहा है, अगर एक एक आदमी, एक एक व्यक्ति जो है इस संसार का एक एक व्यक्ति अगर थोड़ा सा, मैं कहूँगा कि समझ जाए, इस बात को थोड़ा सा समझ जाए और कोशिश करे कि मुझे अपने स्तर पर जितना मैं एमिशन कर रहा हूं या जो अननेसेसरी एमिशन हो रहा है उसको कम किया जा सके या मैं कम करूं, तो इतना ही काफ़ी है। मैं तो कहूँगा अगर ये सारी चीज़ें अगर हर आदमी ये समझने लग जाए कि जो भी एक्सेस हो रहा है, ठीक है, जो ज़रूरी है वो नहीं। अब आप कार्बन डाइऑक्साइड को अगर एक्सहेल कर रहे हैं तो आप सांस लेना बंद नहीं करेंगे, that is not the way. लेकिन जो एक्स्ट्रा हो रहा है या जो इनएफिशिएंट तरीके से अगर कोई एमिशन हो रहा है तो उसको कम करने की कोशिश करें। और अगर वो हम कम कर लेते हैं, आप कम कर लेते हैं, मैं कम कर लेता हूं, जितने भी लोग हैं पूरा का पूरे संसार में जितने भी लोग हैं, अगर सब उसको कम कर लेते हैं तो फिर ये सारी की सारी जो आफत बनी हुई है ग्लोबल वार्मिंग की, एमिशन की, उसको कैप्चर करने की, उसको ट्रैप करने की, ये सारी प्रॉब्लम ही जो है वो अपने आप ही, इनकी ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, है ना। ये बात आप समझ रहे हैं। इसके बाद इसका एक ड्रॉबैक ये भी है कि Geo-Engineering प्रोजेक्ट्स की मेंटेनेंस का जो कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा है। कॉस्ट की बात करें, मतलब इनिशियल कॉस्ट की बात करें, मेंटेनेंस कॉस्ट की बात करें, तो वो भी जो है बहुत ही ज़्यादा है, ठीक है। चलिए, आई होप कि ये चैप्टर जो mitigation strategies का था आपको समझ में आ गया होगा, है ना। काफ़ी आसान चैप्टर था एज सच, लेकिन अगर आप इसको बुक से खुद पढ़ेंगे तो हो सकता है कि आपको, अगर आप पहले पढ़ते तो इतना अच्छे से समझ में नहीं आता, because my main motive is this only कि हम आपको चीज़ें जो है बिल्कुल लिखा वही है जो बुक में लिखा है, हम आपको वही समझा रहे हैं, लेकिन उसको समझा रहे हैं, ठीक है। अगर आप खुद पढ़ेंगे तो आपको इसमें से कितना समझ में आता नहीं आता ये आप खुद भी एनालाइज कर सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन इन इस तरीके के कोर्सेज से जो आपको फायदा मिल रहा है नहीं मिल रहा है, whatever is the thing, या जो भी आपको लग रहा है, जो महसूस हो रहा है, उसको लेकर अपने फीडबैक आप लोग जरूर दिया कीजिए, ठीक है। क्योंकि अब हम ये कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट 29 चैप्टर्स इस बुक में है, 21 हमने आज इस लेक्चर के साथ कंप्लीट कर लिए हैं, तो अराउंड 65 टू 70% ऑफ the syllabus is done, ठीक है। सिर्फ 7-8 चैप्टर और बचे हुए हैं और उसको भी हम लोग जो है बहुत जल्द कवर कर लेंगे, ठीक है। चलिए, तो अगले लेक्चर से अब जो है हम लोग अगला चैप्टर अपना स्टार्ट करेंगे। तो कंटेंट रिलेटेड अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप हमारा टेलीग्राम का जो ग्रुप है that is OOkul GS UPSC discussion forum, इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, या फिर आप इसको टेलीग्राम में सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं।
या फिर आप वीडियो के नीचे जो कमेंट सेक्शन होता है वहां पर भी अपने डाउट्स, अपने क्वेरीज हमसे पूछ सकते हैं। और अपने फीडबैक देना मत भूलिएगा, सो दैट कि उनके बेसिस पर अगर कहीं पर भी कोई इंप्रूवमेंट की ज़रूरत होती है तो हम वो अपने आने वाले लेसन्स में, आने वाले कोर्सेज में वो इंप्रूवमेंट ज़रूर करेंगे। बाकी इस पूरी की पूरी वीडियो सीरीज का जो Full Course है वो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहां पर आपको सारे के सारे वीडियोस मिल जाएंगे, साथ ही साथ chapter wise notes, chapter wise quizzes मिल जाएंगे, सो दैट कि आप इस पूरे के पूरे जो सब्जेक्ट है उसकी तैयारी हमारे प्लेटफॉर्म के साथ कर सकें। कोर्स को एक्सेस करने में या कोर्स को परचेस करने में अगर आपको कोई भी टेक्निकल क्वेरी आ रही है तो आप आइदर हमसे व्हाट्सएप के थ्रू इस नंबर पर या फिर जो हमारी ईमेल आईडी है that is support at the rate OOkul dot C O, उस पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी अगर आप हमसे कोई भी और बात शेयर करना चाहें, कुछ भी पूछना चाहें, बताना चाहें, तो उसके लिए आप और भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स का यूज़ कर सकते हैं, like Facebook, Instagram, LinkedIn, Twitter, anything. ठीक है, ये सारे के सारे जो लिंक हैं ये आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप वहां से जाके हमें फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, हमारी जो एक्टिविटीज़ चलती रहती हैं, कोई नया कोर्स आ रहा है या समथिंग ऑफ दैट सॉर्ट, उससे भी आप अपडेटेड रह सकते हैं। और अपनी अगर आप कोई बात शेयर करना चाहें तो वो भी आप यहाँ से कर सकते हैं। ठीक है, चलिए अगले लेक्चर से अब हम नया चैप्टर जो है स्टार्ट करेंगे। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Please do take care of yourself. Thank you, have a nice day, bye bye.